साथ श्याकाल दोस्तों, वेलकम टू डोर स्टैप एजुकेशन पॉइंट अज दी क्लास विच लर्निंग डिसेबिल्टी नाम दे टॉपिक नू डिसकस करें जा रहे हैं सिखन दी अयोगता या फिर सिखन दे वकार एज टॉपिक पियस्ट एग्जाम पॉइंट ओव यू तो काफी इंपोर्टेंट है इवन पेपर वन एन पेपर टू दी त्यारी कर रहे स्टूडेंट्स इस वीडियो नू त्या अनाल वेखन दे समझन क्योंकि एत्थों प्रशन बन जान देने जेकर मैं स्लेवस दी गाल करां ते स्लेवस विच वी ए जड़ा टॉपिक है जी ए मैंशन है मैं तो आनू स्लेवस दे विच वी वखादना तो अड़े सामने मैं पियस्ट एट दा स्लेवस ओपन कीता होया है जित्थे तुसी वेख सकते हूँ अड्रेसिंग दा नीड्स ओफ चिल्डरन विद लर्निंग डिफिकल्टीज एम्पेर्मेंट एक्सेक्टरा तो अज़दी क्लास वेच आपां इस टॉपिक नू बहुत ही चंगी तरीके नाड डिसकस करांगे जीदे नाड पेपरां विच ओन वाले सारे सवालना दे जड़े जवाब है गया जी ओ चंगे तरीके नाड दे सकते हूँ चंगे तरीके नाड अटेंप्ट कर सकते हूँ तुसी सिर्फ बड़े त्यान नाड इस क्लास नू सुनना है तो शुरू करते हैं अज दी अपनी क्लास नू क्लास नू शुरू करने तो पहला चैनल नू सब्सक्राइब जरूरू कर ले हो क्योंकि असी ऐस तरह दियां इन्फोर्मेटिव एंड इंट्रस्टिंग वीडियोज बणो दे रहने हैं जड़े टॉपिक दी अपना गल करने जा रहे हैं सबतो पहला जरूरी गल इह है कि अपना नू इस वर्ट दा मेनिंग पता होना चाहिदा है कि अपा लिनिंग डिसाइबिल्टी केंदे केंदे किनू आ एंड लिनिंग डिसाइबिल्टीज किन्ने तरह दियां बच्यां वीच पाय encунд लिकार ने सो वेख लेनने याजी learning disability बारे जोदो आपका किसे भी person दी गल कर देयां किसे भी बच्चे दी गल कर देयां कि जोदो ओ किसे नाड गल बाच चंगी तरीके नाड नहीं कर पौँदा जिमें पहले point वेच एही गल दसी होई है कि learning disabilities की हों दियाने जी neurological हों दियाने जे दे करके ओ चीजा नूँ याद नी कर पौँदा दूजे लोका नाड गल बात नी कर पौँदा एंड उस person नू cognitive functioning देविच भी problem हों दिया है cognitive functioning दा मतलब एह है कि जेकर उने कोई intellectual वड़ा कम करना है जित्ते दमाग दी लोड पैंदी है उना कमा नूँ करन लगया उस person नूँ difficulty हों दी है learning disabilities काफी कार्ण हो सकते ने किसे परसंदी learning difficulties दे वेच जमें की कुछ कार्ण हो सकते ने जी genetics दे करके क्योंकि कई बार जड़े मापयों हो सकता है कि उना दे जड़े मापयों सेगे जी उना दे वेच वी ए सेम प्रॉब्लम है गया से गया और कई बार genetics दे वेच भी तबदीली ओन करके एक जड़ा बच्चा है ओदे वेच learning disability जड़ी पाई जा सकती है कई बार brain injuries हो जान दियाने या फिर कोई होर developmental issue जड़ा की natural तरीके नाल ही हुंदा है बच्चे दा जड़ा वकास है जी जे दे करके जड़ी तो अनू learning disability बच्चया वेच पाई जान दिया अक्सर बच्चे दे childhood period वेच ही इना disabilities नू identify कर लिया जान दा है जेकर अपा इना दे childhood वेच ही इना जिड़िया डिसेबिल्टीज ने identify कर लिये आपा इना नू थोड़ा जादा support देके कोज कोज जड़िया डिसेबिल्टीज हुंदियाने आपा उना कर सकते हैं जड़ों बच्चे आदिया इना डिसेबिल्टीज नू identify नहीं कीता जान दा थे बच्चे आनू future वेच काफी सारिया मुश्कलां दा सामना करना पेंदा है तो जेदे करके ए टीचर दा पर्ज बंदा है पेरेंस दा पर्ज बंदा है कि बच्चेयां वेच जिड जीडियाँ डिफिकल्टी हुं धियाने एक किन्न्ए तरा दियंपाईया जान दियाने वैसे धा दोस्तों तो आटए exam को एड़ा वीटों 9 लेके दस जडियाँ डिफिकल्टीज उन दियाने या फिर कह सकते हैं कि जडियां learning disabilities हुं ध्याने जी ए विक्षन दो मिल दियाने पहला नमब्र वाले जिटी डिसेशिक्ट रष्ण अफैजिया आफैजिया की एजी जदो किसे परसन बोले लगयां लेखे होया जी speaking करन दे वेच, speak करन दे वेच, listen करन दे वेच, listen दे नाड उनुँ पढ़न वेच ते लिखन वेच जदो समस्या ओंदी है पाव एह कि जदों केसे परसन नुँ communication करन दे वेच गल बात करन दे वेच जदों उनुँ चणोतियां दा सामना करना पैंदा है आपा इस चीज नुँ कहने है जी अफेजिया, example दे थुरू भी आपा समझ सकते है struggling to understand spoken instruction की आपा बच्चयां नुँ कुछ instruction देती है कि चलो बच्चयों, बुक्स खोल लो, पहला paragraph है जी, यहनु रीड करो ते बच्चया अपने जड़ी गल्ले गिया, ओ चंगे तरीके नाड नई समझ पार रहा और जड़ीयां गल्ला उन्हें समझ लेएं ने, ओ जदों आपा अनुँ समझ लेएं ने कोशिश कर रहा ते हो सकता है कि ओ चंगे तरीके नाड एक्सप्रेस भी नई कर पार रहा ते एनुँ आपना अफेजिया दा नाम दिनने हैं, उमीद करता है, अफेजिया वारे तुसी समझ गे होने हैं दोस्तों इस वीडियो नो तुसी तेंतो लेके चार वार वेख लेओ, सारिया ही डिसेबिल्टी जवारे तो अनुचंगे तरीके नाड समझ लगजेगी दूसरे नंबर वाड़ी जड़ी डिसेबिल्टी है गी है, जड़ी की काफी पॉबलर है गी है जी डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया वर्ट उसी बहुत वार सुनया भी होगा तारे जमीन पर नामदिक मूवी आई सी की, इशान नाम दा बच्चा सी, जड़ा बच्चा इस बिमारी नल कह सकते हैं या फिर इस लर्निंग डिसेबिल्टी नल सफर कर रहा सी इस डिसेबिल्टी विच बच्चे नूँ रीड करन दे विच एंड राइट करन दे विच जदों मुश्कला दा सामना करना पैंदा है जमें कि ओ जड़े अक्खर हुन देने जी उनानू रिवर्स कर देना है जमें एक बहुत ही वधिया एक्जांपल है जी जमें इन्हें गौड लिख्या हुया गौड नूँ वो डॉग पड़ेगा इसे तरह ही काफी सारे जड़े वर्ड हुन देने जी उनानू ओ ऑपोजिट तरीके नाड रिवर्स करके जदों पढ़ना शुरू करदा है इस डिसेबिल्टी वेच बच्चा किसे भी कताब नूँ कॉम्प्रिहेंट नी कर सकदा किताब पड़े टाइम बच्यानू मुश्कलां दा समना करना पह सकदा है थर्ड नमबर दे है जी हैपरलेक्सिया हैपरलेक्सिया वेच की हुन दा है अपनी उमर दे पदर्तों वद शब्दानू पढ़न दे योग होन दे बावजूद समझन वेच मुश्किल कि कई बार तुसी वेक्या होना कि बच्चे कताब मा भी पढ़ लेंदे ने बट उनानू समझ नहीं पहुंदे सो मतलब इह है कि ओदे जड़े नालदे बच्चे ने ओता सारियां चीजा नू समझ लेंदे या बट ए हजे भी जड़ा एक स्पेसिफिक बच्चा है वो कताबानू पढ़ लेंदा है बट उनानू समझ नहीं पा रहे है comprehension वेज समझल वेज दिक्कत आरे हुं दिया इस तरह धी difficulty नू डिसेबिल््टी नू अपा केदने आजी hyperlexia, की कहने याजी hyperlexia third number ते है जी dyscalculia, fourth number ते dyscalculia दी जदो आपा गाल करने हा difficulty with understanding and working with numbers and making math challenging, पाव एकि जदो बच्चे नू, calculation करन विच प्रॉब्लम आवे, जबे की जड़े arithmetic सुन्दे ने arithmetic means की जदो बच्चे नू गनित करन दे विच math दे, formula नो यूज करन दे विच समस्या होंदी है समझे लो तुसी की dyscalculia disability है गिया math नाल संबंदिट disability है जदो बच्चे number नू नहीं समझ पाउंदे, calculation नहीं कर पाउंदे जोड़ कटा, गुणा पाग नहीं कर पाउंदे, इनू अपा dyscalculia दा नाम दिनने या, dyscalculia सो अग्गे चाल दे या, अगली है गिया जी dysgraphia graphia तो तुसे सामझे साकते हों कि ए लिखन तो संबंदित है गिया dysgraphia, लिखन तो संबंदित है गिया जे दे विच difficulty हुन दी है का दे विच difficulty हुन दी है लिखन दे विच, writing दे विच कि एहो जी writing करते ने जे दे विच उनानों समस्यादा सामना करना पैंदा है उना दे जेडे return work हुन दे ने जी organize नहीं कर पाऊंदे example दे विच आपा समझ लेनने है कि उना दे जेडे लिखाई हुन दिया हुन किसे नों समझ नहीं हो दी जदो ओ लिख दे ने जी उना विच काफी ज़्यादा जड़िया स्पैलिंग दे विच mistakes सुन दिया ने कई बार class विच भी आपा बच्चया नों जदो पड़ाउने है तो आपा जो कुछ लिखोन ने है पैंदा है लिखन लगया इननों आपा कहनने है जी डिसग्राफिया बारे विच तुझी संजगे होने हैं अगले दी गल कर दे आपा डिसप्रैक्सिया दी डिसप्रैक्सिया दे वेच जदों किसे बच्चे नों दी जो हो बच्चे वी उनानों समस्या दा समना करना पैंदा है इन्हों आपा नाम दिनने आज जी डिसप्रैक्सिया दा दूज़े शब्दा विच समझ लो कि जदो मॉर्टर कॉर्डिनेशन नहीं हो पौंदा कि जदो हो वाइट बोर्ट ते ब्लैक बोर्ट ते वेख रहे ने उन्हा दे जड़ा कॉर्डिनेशन है गा जी ओ नहीं बन पारे या बच्चे लेख नी पारे आप दे जड़े बुट्टा दे जड़े तसमीने जी ओ नहीं बन पारे हुंदे उन्हों आपा कहने जी डिस्प्रेक्सिया अगे चाल देयां बोडी डिस्मॉर्फिक डिस ओर्डर श्रीर दे डिस्मॉर्फिक विकार ये दे विच आपा गल कर देयां कि बच्चा आप दी अपीरेंस नू लेके एक नेगटिव जड़ी इमेज है गिया जी ओ क्रियेट कर लेंदा है और सोशल आइस्टोलेशन दा शिकार हो जानदा है मतलब है कि मान लोग बच्चा कह सकते हैं कि कमपलेक्शन दे विच ओधा रंग डार्क है या फिर ओधा कोई बॉड़ी पार्ट जमें कि ओधी जड़ी नोज है गिया जी ओवड़ी है ति बच्चा की करेगा जी उन्हा चिज्जा नू वेक के बॉड़ी शेमिंग करदा रहेंदा है और उन्हों लगदा है कि यो बहुत ही अलोन पर्सन है गाजी उन्हों कोज भी वद्यानी लगदा जो जदो ऐस तरह दी थिंकिंग बच्चे बिच डिवलप हो जाना दी है किसे एक स्पैसिफिक गलनू लेके इन्हों आपां body dysmorphic disorder कहने है यह जड़ा disorder है गाजी exam point of view तो एनना important नहीं है गा बट तो आड़ी understanding light ठीक है चल दे है अगले disability ते ADHD कई बार तो आड़ी तो इना दी फुल फॉँआ भी पुछी जा सकती है attention deficit hyperactivity disorder त्यान का अटा hyperactivity disorder कई वार तुसी class विच वेख्या होना कुछ बच्चे एह होजे हुन देने जी जड़े की एक थांते टेक के नहीं बैट दे इदर उद्धर पस दे रहन देने अट उना दी जड़ी interaction होन दी है बाकी बच्चे नाल ओ भी वध्या त्रीके नाल नहीं होन दी जेदे कारके उना दी जड़ा academic performance होन दी है पेपरां वेच जड़े नंबर ने जी वह बहुत ही काट ओं देने या फिर बहुत ही पूर ओं देने इस तरह दे जड़े बच्चे होन देने उन्हानों आपा कहा देने है कि एहे attention deficit hyper activity disordernal suffer कर रहे ने स्कूला दे काम करन लगया भी उन्हानों काफी जड़ा जड़ियां समस्यामा ने जी उन्हादा समना करना पेंदा है तुसी समझ साकते हैं कि जड़ो बच्चे नों difficulty होन दी है का देवेच सिटिंग देव autism दी discussion करने तो पहला मैं तो अनुए दसदना कि ADHD and autism एक similar टाइब दे ही दो में हैगे ने डिसेबिल्टीज है गयाने बट इना वेच इक माइनर जड़ा डिफरेंस है जी ओ विखरनू मिल दा है जदो आपा ADHD दी गल कर देयां एदे विच बच्चे attention भी नहीं दे पाउंदे पाव एहे कि उना दा जड़ा consideration हुंदा है जी ओ नहीं हो पाउंदा जेदे करके ओ social interaction चंगे तरीके नार नहीं कर दे सो मन सकते हैं कि ADHD अंब्रेला टर्म है गया है ओधा एक जड़ा पाट है गा जी ओ है autism autism दे विच मेंली जड़े बच्चे ने जी ओ communication दे विच उना दी प्राबलम हो दिया social interaction दे विच उना नू प्राबलम हो दिया हाला कि एदे विच जड़ी attention है गी या कैसे भी काम करन लगया जेकर हो कोई भी टास्क कर रहे ने सो उना दा जड़ा त्यान है गा जी उस काम व विच मुश्किल हों दी है अते दोस्ती बनाण विच उना बच्यानों मुश्किल हों दी है एक अलसी के जी autism दी autism तो बाद आपा गल कर दिया जी cerebral palsy दी इस disability विच जदो बच्य की करदेने जी बच्यानों आप दी body movement करन दी विच प्रावलम हो दी है उना दा जड़ा पोश्चर सहगा जी आप दी जड़ी body है गी है और उना नू जड़े daily work करने हों देने तुरना फिरना हो सकता है बैठना हो सकता है खान पीन दा कम हो स जेमें कि drawing दा कम हो गया लिखन दा कम हो गया fingers वाले जड़े भी कम हों देने जी ओ करन वेच बच्यानों प्रावलम सोंदियाने बच्यानों तुरन फिरन वेच भी समस्या आ सकतिया मसल प्रावलम हो सकतिया सो एनू अपा cerebral palsy दा नाम दिन ने या अग्गे वेख देने आ auditory processing disorder, auditory processing disorder ये तो आनू नाम तो ही clear हो गया होना कि जड़िया instruction उना अनू दित्यां जा रही आने जड़िवियो sound सुन देने उना नू की कर देने जी ओ समझ नहीं पहुंदे उना sounds नू समझना उनाली बहुत ही ओखा कम हुंदा है इनू आपा auditory processing disorder दा नाम दिन ने या processing visual information की जड़िया information ओनू ओदे समने विख रही आने उस information नू पढ़न दे विच लिखन दे विच समझन दे विच जदो बच्चे नू मुश्कलां दा समना करना पेंदा है जे में की कोई उना समने picture है गिया जी उस दे color नू लेके shapes नू लेके ओ की करदा है जी उस special जड़ि awareness हुंदी है ओ एननी जादा नहीं हुंदी उन्हों difficulty हुंदी है कोई वी चीज इमेजिन करन लगया तो उन्हों स्ट्रगल करना पेंदा है कोई चीज पढ़न दे विच एंड समझन दे विच सो इस तरह दी disability नू अपा visual processing disorder दा नाम दिनने या visual processing विकार उम्मीद मैं एही कर है ता सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस करियो और इस तरह दिया informative एंट इंट्रस्टिंग वीडियो जुड़े रहो अपने चैनल नाल दोर्स्टेप एजुकेशन पॉइंट नाल थैंक यू सो मच फर वाचिंग गाट ब्लेस्ट यू अल